स्वागत है दसवीं कक्षा प्रश्नावली 5.3 का बारहवां क्वेश्चन इस वीडियो में हम करेंगे। ग्यारह क्वेश्चन हम कर चुके हैं। बारहवां क्वेश्चन इस प्रकार है कि छः से भाग होने वाले प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग आपने ज्ञात करना है। छः से भाग होने वाली संख्याएं, प्रथम चालीस संख्याएं, उनका योग आपने ज्ञात करना है। <clears throat> तो योग ज्ञात करने से पहले हम देखते हैं, एक श्रेणी लिख लेते हैं, श्रृंखला। छः, दूसरी संख्या जो छः से भाग होगी बारह, छः तीन अट्ठारह, ठीक है, इस तरह की संख्याएं हमने कितनी लेनी है, चालीस। तो यानी कि एन कितना है हमारे पास, चालीस। चालीस पदों का हमने इसके योग निकालना है छः से भाग होने वाली संख्याओं का, ठीक है। तो प्रथम पद है यहाँ पे छः और डी हम निकाल लेते हैं। दूसरे पद में से पहला पद बारह माइनस छः, वो भी होगा हमारे पास छः, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो हमने निकालना है योग। योग निकालने के लिए हमने एस एन का फार्मूला प्रयोग करना है, ठीक है। और ये पद ज्ञात करना हो तो ए एन का फार्मूला प्रयोग करना है। तो या इसमें ज्ञात करना है योग, निकालते हैं हम एस चालीस, चालीस पदों का योग हमने ज्ञात करना है। तो रखते हैं मान चालीस बटे दो, दो ए, ए है हमारा छः प्लस चालीस माइनस एक और डी गुणा में डी है, डी कितना है छः। तो सिंपल सी कैलकुलेशन, बीस पे कट जाएगा और यहाँ पे छः दूनी बारह प्लस चालीस में से एक गया उनतालीस, और उनतालीस को छः से गुणा करेंगे ये हो जाएंगे छः नी में चौवन और छः तीन अठारह और पाँच तेईस, दो सौ चौंतीस, दो सौ चौंतीस और बारह हो जाएगा दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस की गुना होगी बीस के साथ, तो ये हो जाएगा जीरो, दो छः के बारह, दो चौके आठ एक नौ, दो दूनी चार, तो चार हज़ार नौ सौ बीस, ठीक है। तो छः से भाग होने वाली प्रथम चालीस संख्याओं का योग होगा चार हज़ार नौ सौ बीस। तो सिंपल सा क्वेश्चन था प्रश्नावली पाँच पॉइंट तीन का बारहवां क्वेश्चन।